गाइस AWL के ऊपर थोड़ा बात करते हैं। बहुत सारे लोगों का पैसा फंसा हुआ है इसमें। आज भी देखेंगे तो ये वन परसेंट के आसपास गिर गया है। अब सबको पता है कि एफएमसीजी की कंपनी है, edible oil, wheat flour, rice, pulses, sugar वगैरह ये डील करती है, आई मीन बनाती है और बेचती है। मार्केट कैप ज़बरदस्त है। अभी हिंडनबर्ग की न्यूज़ वगैरह या इसके ऊपर जो भी इल्ज़ाम लगे हैं उन सबको अगर भूल जाए तो सिर्फ इसके फंडामेंटल्स और टेक्निकल्स देख के हमको कैसा लगता है, इसको होल्ड करना चाहिए, बेच देना चाहिए। मेरी जो थॉट है इसके ऊपर बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड है। तो जो इसका कैंडल वाला चार्ट होगा उस पर मैं इसको आपको अच्छे से बता दूंगा, लेकिन फंडामेंटली क्या-क्या चीज़ें मुझे अफेक्ट करती हैं मैं वो बता रहा हूँ। लेकिन सबसे पहले ये बता दूं कि मेरे पास भी इसका अच्छा खासा स्टॉक है और मैं इसे सेल अभी नहीं करने वाला। चलिए, मार्केट कैप हमने देख लिया, पचास हज़ार करोड़ से भी ज़्यादा है। स्टॉक का पी बहुत ज़्यादा है अपने इंडस्ट्री पीई से। तो कुछ लोग शायद इसके गिरने के बाद इसमें बाइंग शुरू करें, जो बड़े लोग होते हैं वो। तो पहला फैक्टर तो यही है इसके गिरने का। हम लोग हिंडनबर्ग को पहला फैक्टर नहीं मान रहे, ठीक है, क्योंकि वो जग जाहिर है, सबको पता है। दूसरी चीज़, अभी नए इन्वेस्टर्स को इसमें एंट्री नहीं करनी चाहिए। क्यों? क्योंकि बहुत सारे इल्ज़ाम इसके ऊपर लगे हैं जो कि प्रूफ नहीं हुए अभी तक, लेकिन डिक्लाइन भी नहीं हुए हैं, ठीक है। अभी के टाइम पे इसका रिटर्न ऑन इक्विटी देखेंगे तो ऑब्वियसली जो ये फॉल बुरा वाला आया है उसकी वजह से ये तो गिरना था ही। adani की one of the best company ये इसलिए भी है क्योंकि इस पे कर्जा नहीं है। आप ज़्यादातर कंपनीज जो इनकी देखेंगे उन पे बहुत ज़्यादा कर्जा है, कर्जा लेके ये बिजनेस एक्वायर करते रहते हैं। डिविडेंड अभी तक ये कंपनी नहीं दे रही है। और जो सबसे स्ट्रॉन्ग चीज़ है जो इसके इन्वेस्टर्स को इसमें होल्डिंग बना के रखने के लिए आ, आ, मतलब पुश कर रही है, वो है इसकी प्रमोटर्स होल्डिंग। तो प्रमोटर्स ने अभी तक अपना स्टेक कम नहीं किया है, इसे इनको 75% तो करना ही पड़ेगा, लेकिन ये जो बाकी 75% के बाद जो एक्स्ट्रा रहेगा वो किसके पास जाता है वो भी डिसाइड करेगा कि ये स्टॉक ऊपर जाएगा या नीचे जाएगा। तो स्टॉक को अगर अच्छा भगाना है तो ये 75% के बाद जो बचता है वो एफआईआई या फिर डीआईआई के पास जाना चाहिए। अब इसका लॉन्ग टाइम का चार्ट देखेंगे तो ये जो यहाँ से गिरना शुरू हुआ है वहाँ से कंटिन्यूएशन में यहाँ तक गिरा है और यहाँ से इसमें कंसोलिडेशन चल रहा है। चार्ट में हम लोग कैंडल वाले चार्ट में अच्छे से देख लेंगे, लेकिन लोग जो इसमें फंसे थे वो फंसे थे यहाँ पे, क्योंकि जिन लोगों ने Averaging की थी वो Averaging या फिर जो लोग न्यू एंट्री कर रहे थे वो लोग भी यहीं कहीं पे फंसे थे पाँच सौ बीस के आसपास, जब यहाँ पे एक इस तरह का हैमर का पैटर्न बना था। तो जिसमें इसका क्या मतलब होता है, ये नीचे इतनी बड़ी पूंछ बनने का मतलब होता है कि यहाँ पे बायर्स, बायर्स बहुत ज़्यादा एक्टिव है और ये एक सपोर्ट भी था जिसकी वजह से लोगों ने यहाँ पे भर भर के बाइंग की और उसके बाद आई न्यूज़ जिसकी वजह से ये सडनली फॉल किया। अब इसके पीई देखने से हमको क्या मालूम चल रहा है कि ये है तो अपने मीडियन के आसपास ही, लेकिन इसका ईपीएस जो है वो कंटिन्यूएशन में फॉल कर रहा है। तो अभी इसमें रिकवरी देखने के लिए या फिर न्यू इन्वेस्टमेंट करने के लिए या फिर Averaging बोल सकते हैं, वो करने के लिए आपको सबसे पहले इसके ईपीएस के जो पहाड़ हैं, ये जो बड़े वाले पहाड़ हैं ब्लू कलर के, ये इस तरह से बढ़ते हुए दिखने चाहिए, तभी जाके हम लोग इसमें दोबारा नए इन्वेस्टमेंट करने के बारे में सोच सकते हैं। अभी इसका मार्च तक का ही डेटा अवेलेबल है, इसके आगे के डेटा अवेलेबल नहीं है, लेकिन अगर आप इसका ईयरली डेटा चेक करते हैं मार्च 2020 से I am sorry 2022 से 23 का, तो यहाँ पे आपको प्रॉफिट डिक्लाइन बहुत ह्यूज दिखाई देगा, जो कि पहले कभी भी गिरा नहीं था, पहले ये बढ़ता था हमेशा से। यहाँ पे एक छोटा सा डिक्लाइन था, लेकिन कंसिस्टेंसी के साथ ये हमेशा बढ़ ही रहा था, लेकिन यहाँ पे ये बहुत बुरी तरह से गिरा है। ओपीएम में कमी नहीं आई है, लेकिन प्रॉफिट गिरा है। अब दूसरी जो नेगेटिव चीज़ है वो है शेयर होल्डिंग पैटर्न में, जो कि थोड़ी नेगेटिव है, थोड़ी न्यूट्रल है। अब इसका प्रमोटर को जैसे हमने बोला कि प्रमोटर के पास जो स्टेक है वो ये कम करने को रेडी नहीं है। प्लस अगर न्यूज़ वगैरह आप चेक करेंगे AWL की, तो ये न्यू न्यू बिजनेसेस या न्यू न्यू प्रोडक्ट्स में एंट्री कर ही रहे हैं अभी भी, ठीक है। लेकिन आप इसका FII का और DII का दोनों का स्टेक देखेंगे तो कंटिन्यूसली कम होते जा रहा है। यहाँ से भी देखेंगे तो कम हुआ है, यहाँ से भी देखेंगे तो कम हुआ है, तो हर क्वार्टर में ये कम होते जा रहा है। अभी अगर इसे ईयरली हम लोग चेक करते हैं तो ईयरली डेटा में हमको कुछ खास डिफरेंस नहीं मालूम चलता, लेकिन फिर भी आप देखेंगे तो लेकिन फिर भी आप देखेंगे तो यहाँ से ये डिक्लाइन है बाईस से तेईस में, और अभी फिर से डिक्लाइन है, और ये इसमें भी डिक्लाइन एंड डिक्लाइन। तो पब्लिक क्या कर रही है, पब्लिक इसमें Averaging करती जा रही है, इसलिए इसमें पब्लिक की होल्डिंग बढ़ी हुई है और पब्लिक ज़्यादा इसमें फंसी हुई है। अब देखिए इसके सेल्स में कोई कमी नहीं है, ये बहुत अच्छी बात है, ठीक है, ये बहुत पॉजिटिव बात है। जो भी रीज़न हो इसके प्रॉफिट्स के गिरने का, ये देख रहे हैं नेट प्रॉफिट है, तो ये प्रॉफिट के गिरने का जो भी रीज़न हो, चाहे टैक्स हो, चाहे आ, कुछ भी हो, प्राइसेस ऊपर नीचे रॉ मटेरियल का होना हो, जो भी रीज़न हो, अगर सेल्स एटलीस्ट कंटिन्यूएशन के साथ ऊपर जा रही है तो ये जो पहले का पैटर्न है ये वापस आने के चांसेस भी रहते हैं। और इस तरह के स्टॉक में उम्मीद रखना ज़रूरी भी है गाइस, क्योंकि हमारा इन्वेस्टमेंट काफ़ी ज़्यादा हो रखा है, हमारे साथ साथ कई बहुत बहुत बड़े बड़े इंस्टीट्यूशंस का, बड़े बड़े लोगों का इसमें इन्वेस्टमेंट हो रखा है। और प्लस adani की कंपनी है गाइस, बहुत बड़ा आदमी है, प्लस उसके ऊपर सपोर्ट भी है, आपको पता है किसका। और जितने भी इसके ऊपर इल्ज़ाम लगे हैं ऐसा कुछ नहीं है कि जो प्रूफ हुआ है। तो डर में इसे बेच के अभी फ़िलहाल कोई फ़ायदा तो नहीं दिख रहा, रुक के शायद फ़ायदा हो जाए। अभी देखिए न्यूज़ वगैरह जब देखेंगे तो कुछ ख़राब न्यूज़ नहीं है, 25% वॉल्यूम ग्रोथ वगैरह दिखा रहा है। इवन अगर डाबर का चेक करेंगे तो इनकी एक्सपेक्टेशन जो है वो Q1 sales में ज़्यादा है, क्योंकि इन्फ्लेशन कम हुआ है, जिसकी वजह से क्या होगा, स्पेंडिंग बढ़ेगी। जब लोग खर्चा करेंगे तो क्या होगा, FMCG के सेक्टर्स में खर्चे बढ़ेंगे, राइट। लोग खर्चा करेंगे, स्पेंडिंग करेंगे, तो फ़ायदा किसको होगा, FMCG वाली कंपनीज को होगा, तो AWL को भी फ़ायदा होने के चांसेस हैं। अब देखिए लोग फंसे कहाँ पे थे, लोग फंसे थे इस कैंडल में, ओके। ज़्यादातर जो लोग फंसे थे वो इस कैंडल में फंसे थे। अभी ये कैसा लग रहा है देखने में, ये लग रहा है कि यहाँ से बायर्स इनको पुश कर रहे हैं, प्राइस को पुश कर रहे हैं, तो उसकी वजह से लोगों ने यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे बहुत जगह पे एंट्री की और बहुत अच्छे अमाउंट में एंट्री की, ठीक है। बहुत ज़्यादा ज़्यादा क्वांटिटीज़ लोगों ने ली, क्योंकि AWL की इज्जत वैसी ही है, एफ का एक तो स्टॉक है, तो इज्जत वैसी ही है। तो ठीक है, जो किया वो किया, उसका कोई फ़ायदा नहीं है डिस्कशन करके। लेकिन अब क्या करें, मेरी क्या स्ट्रैटेजी है, मैं सिर्फ वही बता रहा हूँ। आपको कौन सी फॉलो करनी है वो आपके ऊपर है। देखिए, इसमें जो सबसे इम्पॉर्टेंट लेवल्स हैं फ़िलहाल वो है 325 बोल लो या 330 के आसपास का लेवल। ये 325-30 का लेवल कहाँ पर है? यहीं पर, ठीक है। तो सबसे पहले इस लेवल का टूटना बहुत बुरा हो जाएगा, ठीक है। इस लेवल को टूटना नहीं चाहिए। ये हमारा ईयरली लेवल नहीं है। जो मैं लेवल्स देता हूँ आपको, मैं तीन तरह के लेवल्स देता हूँ। एक होता है मंथली लेवल्स, एक होता है ईयरली फर्स्ट लेवल, एक होता है ईयरली सेकेंड लेवल। ये होता है सेकेंड लेवल मेरा फाइनल, किसी भी शेयर के बॉटम का, ठीक है। किसी भी साल के किसी भी शेयर के बॉटम का ये सेकंड लेवल जो मैं बताता हूँ ये फाइनल होता है। इसके नीचे मैं कभी भी बाइंग नहीं करता। तो AWL के लिए ये जो पहला लेवल है, ये पहला लेवल ही एक सौ सत्तर रुपये के आसपास है, जो कि मैंने सोचा था कि जब ये हिंडनबर्ग की न्यूज़ आई थी तो शायद ये एक सौ सत्तर को क्रॉस कर जाएगा गिरते गिरते, लेकिन इसने वैसा नहीं किया। क्यों नहीं किया? क्योंकि ये स्टॉक बाकी के adani के स्टॉक से ज़्यादा स्ट्रांग है। एक मुझे adani पोर्ट सही लगता है और एक AWL सही लगता है। तो adani पोर्ट ने तो अपना जो ईयरली सेकंड लेवल था उसको हिट कर दिया था, जिसकी वजह से मैंने इसमें थोड़ी सी बाइंग भी की थी। adani पोर्ट की बात कर रहा हूँ मैं। तो adani पोर्ट में मैंने सेकंड लेवल पे या फाइनल लेवल जैसे बोलता हूँ मैं, उस पर बाइंग की थी, लेकिन बाकी दूसरे कोई भी स्टॉक्स जो है वो इस सेकंड लेवल पे आए नहीं। और AWL तो फर्स्ट लेवल पे भी नहीं आया, बाकी स्टॉक फर्स्ट लेवल पे आया, लेकिन ये तो फर्स्ट लेवल के आसपास भी नहीं आया, ठीक है। तो इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि जो स्टॉक स्ट्रांग होता है ना वो स्टॉक गिरता नहीं है बहुत ज़्यादा, और ये एक अच्छी चीज़ है AWL के लिए। तो थोड़ा पॉजिटिविटी बना के रखना अभी ज़रूरी है, इसीलिए मैं इस स्टॉक को कुछ नहीं कर रहा, मैं बेच नहीं रहा, लेकिन मैं एडिंग भी नहीं कर रहा। तो मैं इसमें एडिंग कब करूँगा गाइज? अगर ये बाई चांस 170 के नीचे जाता है तो 170 के नीचे जाने के बाद मुझे इसमें अगर कोई ऐसी पॉजिटिव न्यूज़ मिलती है जिसे कोई इग्नोर नहीं कर सकता, तब मैं इसमें 170 के नीचे बाइंग करूंगा। हाँ, लेकिन अगर यहाँ पे ये आके बाउंस लेता है तो मैं इसमें कोई बाइंग करने वाला नहीं हूँ, क्योंकि ये जब स्टॉक आया था तभी मेरे पास इस लेवल के आसपास में मेरे पास ये स्टॉक था और वो अभी भी है। मैंने इसमें कोई भी यहाँ पे सेलिंग नहीं की थी, प्रॉफिट बुकिंग कुछ नहीं किया था, लेकिन हाँ मैंने थोड़ा ऊपर में भी ख़रीदा है, आप लोगों के जैसे ही मैंने भी यहाँ पे एंट्री की थी, ठीक है। 522 पे ये मेरे पास भी है एवरेजिंग। पहली बाइंग मेरी 380 पे थी और दूसरी बाइंग मेरी 522 पे थी। तो ये बाइंग मेरी थोड़ी ज़्यादा थी, ये बाइंग मेरी थोड़ी कम थी, जबकि मैं उल्टा करने के लिए बोलता हूँ लोगों को, लेकिन मेरी सिचुएशन कुछ ऐसी थी जो मैंने ऊपर में कम बाइंग की थी, कम क्वांटिटी ली थी, ठीक है। तो मैं बोल रहा था ये कि अगर 170 के नीचे ये जाता है और कुछ ऐसी बहुत ही अच्छी न्यूज़ मिलती है जिसकी वजह से इसे इग्नोर नहीं किया जा सकता, या फिर कुछ ऐसा फंडामेंटल, अ, मतलब स्ट्रॉन्ग दिखने लगता है या चेंज दिखने लगता है जिसकी वजह से इसे इग्नोर नहीं किया जा सकता, तब मैं इसे 170 के नीचे मैं बाइंग करूँगा, या Averaging बोल सकते हैं, तब मैं Averaging करूँगा। अदरवाइज़ मैं इसको छेड़ने वाला नहीं हूँ, चाहे ये सालों साल इसी तरह से चलता रहे, मैं इसे छेड़ने वाला नहीं हूँ। और अगर इस लेवल को ये ब्रेक कर देता है तब तो ये नेगेटिव हो जाएगा। तो अगर आपके पास ये यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे कहीं पे भी है तो पैनिक मत करो, उससे कोई फ़ायदा नहीं होगा। हाँ, अगर आपके पास पैसे नहीं है दूसरे स्टॉक्स में Investment करने के लिए, तब आप इसको सेल करके दूसरे में लगाना चाहते हो तो वो आपकी कॉल है, आप कर सकते हो, गलती उसमें कुछ भी नहीं है, ठीक है। अगर आपको कोई ऐसा स्टॉक मिलता है जो स्मॉल कैप हो, माइक्रो कैप हो, मिड कैप हो, जो आपको लगता है कि बहुत कम टाइम में आपको बहुत ज़्यादा प्रॉफिट दे सकता है, तो क्यों ना उसमें Investment किया जाए और प्रॉफिट लेके इस स्टॉक में जो लॉस हुआ है उसको कवर किया जाए, वो किया जा सकता है। लेकिन मैं वो नहीं करने वाला। मेरे पास आ, मतलब सैलरी के पैसे हर महीने आते रहते हैं, तो मैं सैलरी के पैसे ही दूसरे स्टॉक्स में लगाऊंगा, इसमें जो पैसे लगे हुए हैं वो लगे रहने दूंगा, क्योंकि अभी प्रमोटर के पास भी बहुत अच्छा स्टेक रखा हुआ है, राइट। स्टॉक बहुत ज़्यादा नहीं गिरा हुआ है। लॉजिकली आप ये सोचो कि आपने हायर लेवल पे बाई किया है, स्टॉक अभी तक हमारे ईयरली फर्स्ट लेवल पे भी नहीं आया, ठीक है। तो स्टॉक बहुत ज़्यादा नहीं गिरा है, आपने हायर पे बाई किया हुआ, तो पैनिक करने वाली ऐसी कोई चीज़ नहीं है अभी फिलहाल इसमें, ठीक है। तो कॉन्फिडेंट रहो, बिना डरे आप इसमें होल्डिंग बना के रख सकते हो। बस एक ही सिचुएशन है, अगर आपके पास पैसे नहीं है दूसरे स्टॉक में लेने के लिए तब आप बेच के दूसरे में लगा सकते, अदरवाइज मैं इसमें फ़िलहाल कोई सेलिंग नहीं करने वाला हूँ, ना ही इसमें कोई Averaging करने वाला हूँ। और मैं कहाँ पे बाइंग करूँगा वो मैंने आपको बता दिया। तो गाइज़ जो मेरी स्ट्रैटेजी थी मैंने आपसे शेयर कर दी। आपके पास कोई और स्ट्रैटेजी है जो कि आपको लगता है ज़्यादा अच्छी होगी तो आप कमेंट सेक्शन में लिख के बताओ, या फिर टेलीग्राम में मैसेज कर दो, ठीक है। चलिए इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में।